आपका स्वागत है दिन भर की तमाः और बड़ी खबरों के साथ मैं हुलन निमी आयो नजर डालते हैं सुखियों पर आपात काल को काला दिवस बताने के दौरां घिरे केम रहें मंत्री उडिया के ताम ने पेश कर दिये गलत हागडे मत्रदेश विधानसवा चुनाव के लिए आम आधी पार्टी की तैयारियां पूरी जारी की प्रत्याशियू की सूची सिहोर में छात्रा के शोशण के मामले में कोट ने सुनाया बड़ा पैसला आरोपी को साथ साल दीजे राइधाने पोपाल पहुंची बांसुमी हवाएं दो दिन में भुगे जोड़ार पारिश इमर्जेंसी के विरोध में देश भर में भास्पा दौरा मनाया जा रहे ब्लैक डे के मौके पर प्रदेश स्थर पर मुख्य आयोचन सीम शिवराक्ष के निवास पर हुआ इस दोराण प्रदेश भासपा के कई दिगज निताओं के सांग कींद्रिय रसायन इवा पूरवरत मंतरी वा मदभदेश भासपा के पूर्वरत प्रदेश प्रभारी अनburst कुमार मिष्र भी शाविए उन्हों나हे आपादकाल के दोराँ कैद किये गए मिशादंदियों को सम्माने किया साथे प्रेस कांफरेंस के दौरान मीडिया से रूब रूबी हुए इस गौरान बीजीपी कारेकाल में किसानों की आत्महक्तियां को लेकर पूछे के सवाल का जवाब देने में मंत्री महदे डगमग नजर आए दरसल आपात काल को काला दिवस बताने जनता के केंद्रिय मंत्री से मीडिया कर्मियों द्वारा पूछा गया कि क्या मंसौ घुली कांड मी किसानों के लिए आपात काल था तो मंत्री अनंत कुमार ने करनाटक में कॉंग्रिस साशन की दौरान हुई 3,800 किसान की आत्महत्या का जिक्र करना शिरू कर दिया वहीं जब उनस लगाते हुए जवाब दिया कि भास्पा कारेकाल में भी लगबग 600 किसानों ने आत्महत्या की है आपको बता दे के एंसी आरबी की रिपोर्ट मंत्री अनंत कुमार के आंकडों से बिल्कुल भी मेल नहीं खाती रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ साल 2014-15 के बिज़पी से तो किसानों के आत्महत्याओं के मामले बड़ी तादाद में सामने आ चुके हैं इसके अलावा अगर देखा जाये तो किसान आंदोलन भी किसानों के आत्महत्याओं को लेकर रोश में आया था पूर्वा आई पेस गांधिवादे किसान नेता से युव और पार्टी के कारेकर्ता शामिः बताया जा रहा है कि प्रत्याशियों की दूसरी सूची शेह जुलाई को गौालियर में जारी की जाएगी यहां भी बताया जा रहा है कि पार्टी के राश्ट्रे से यूजक और दिल्ली की मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल 15 जुलाई को इंदौर आएंगे इससे पहले पत्रकारों को संबोधित करते हुए पार्टी के प्रदेश प्रधारी और दिल्ली की कैबिनेट मंत्री गौपाल राय ने कहा कि आमादमी पार्टी ने दिल्ली में व्यवस् बनाई है उसके कारण प्रदेश में हर और समस्याएं हैं शिक्षा स्वास्थ रोजगार किसान बिजली सड़क पानी जैसे बुन्यादी मुद्दों पर मत्र प्रदेश की इस सधीर बेहत खराब है उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी उसे त्रस्थ हो चुका है और व्य अध्यक्ष बने हैं संसथिये कार्यों में बाधाये आ रही है उन्हें संसथिये कार्य का कोई अनुवर नहीं है संसथिये सत्र में विपक्ष को कैसे चलाना और किन विश्यों के बारे में चर्चा करना है बहस करना है किन विश्यों को उठाना है किस विध्यक के बारे में क्या करना यह भी आज के समय में उनके नित्रत्वत में कॉंग्रेस दोहरा माप्डन अपना रही है केंद्रिय संसतिय कार्यमंत्री ने कहा कि चार साल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के नित्वत जितने विधाई और संसतिय कार्य हुए हैं वह भारत के संसतिय इतिहास में एक रिकॉर्ड है उन्होंने कहा पिछली सरकारों के मुकाबले केंद्र की मोधी सरकार के पिछले चार साल के कारेकार में सबसे काम्याब संसतिय सत्र हुए हैं इस दौरान जितने विधाई इन संसतिय कारे हुए वहाँ भारत के संसतिय इतिहासमिक रिकॉर्ड है यहां सत्र 119 से 120 पीसेदी तक काम्याब हुए हैं चौदवे विधानजबा के अंतिम सत्र के नाट की रूप से अनिश्यत काल के लिए इस थगे थोने के बार रायेतिक गलियारों में गहमा गहमी का माहौल है मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने बुद्वार शांगो भास्पा विधायक दल की बैठक उलाई है बैठक सीम्थ हाउस में शांग 6 बजे होगी इससे पहले मंत्राले में मुख्य मंत्री प्रदेश के आला अधिकारियों के सांथ बैठक करेंगी जानकरी के अनुसा शांगो सीम्थ हाउस में होने वाले विधायक दल की बैठक को एहम माना जा रहा है इसमें मुख्य मंत्री की जल आशिरवार ज्यात्रा पर चर्चा होगी सांथी कयास लगाए जा रही है कि विधानसभा के अनिश्यत काल तक के लिए इस्थगित की जाने के मामली को जन्ता के सामने किस तरह पेश करना है इस पर भी चर्चा होगी बता दें कि मुख्य मंत्री शिवरासिंग चोहान ने बुद्वार शाम को भास्पा विधायत दल की बैठत बुलाई है मत्य प्रदेश विधानसभा के कारिवाही अनिश्यत काल के रिए इस्थगित कर दी गए यह प्रदेश की चर्थवी विधानसभा का मानशूट और आकरी सत्र था वैसे भी इस तत्र स्रुफ 5 दिन का था लेकिंज महच 2 दिन की कारिवाही और समय का हिसाब लगा है तो इन दो दिन में 5 घंटे ही सदन की कारेवाही चली दूसरे दिन विजवे विधायत नी लग अभे मिश्रा के सदन में धरने के पाथ हंगामा बढ़ा और पस उसके पाथ कारेवाही आगे ही नहीं बढ़ सकी विधानसवा के सदन की कारेवाही अनिशित काल के लिए इस थाल दिया गया था लेकिन अब सदन की कारेवाही अनिशित काल के लिए सकी ठोने की कारण फोटो शेशें ही नहीं हो पाया इसके पहले सत्र के दूसरे दिन इमर्जेंसी को लेकर बीजवी और कॉंग्रेस की भी जंग कर हंगामा हुआ दूसरे दिन सजन की कारवाही शुरू होते ही जोरदार हंगामा शिलू हुआ सप्ता पक्ष और विपक्ष के नेताओं में तीखी पहस भी हुई इतना ही नहीं कॉंग्रेस इधायर आसंदी तक पहुँच गए वहें BGP ने इमर्जेंसी को देश के इतिहास में सबसे काला दिन बताया दिन की शिरुवात से पहले कॉंग्रेस ने कहा था कि विधानसबा सत्र के दूसरे दिन विपक्ष अविश्वास प्रस्ताओं पर चर्चा की मांग करेगा उनका आरोप है कि अविश्वास प्रस्ताओं में कुछ नया नहीं होने की बात कहेकर सत्तापक्ष चर्चा से भागने की कोशिश में लगा है बता दे कि शिवास सिर्कार का चिनाव से पहले शिरु हुआ अंतिम विधानसबा सत्र का पहला दिन मांगामे की भेच चड़ गया था सत्र की मांगामे दा शुरुवात हुई, एइभल मिधानसबा के लिपात के लिए बता दे का कांगरस नियताओं ने लिपर्ट ता रिपोर्ट को लहे कर सवाल खड़े किये है तो परी दारी है इडिया है वोज़चला वर्णा नहीं कानी काम चलते है इसमें शगर में फगई ती है वो उसके बाइप लुके जा रहे है अरे मोगाई पॉड़ा उसके नहीं रुखिया था अब पॉड़ा बाइप समय जब भया तो वहां बस्ती वाले उसमोर के बस्ती वाले थे वहां गयते हैं अंब आरशाब इसकतिया सथी करहा तो यही बात है अब बताया ये भी जाला है कि आपको पीछड वाली सड़क के चलवा दिया गया अब जयला वर्दन यूजडा काम चल रहा है, वह सिवर सिस्टम बन रहा है, तो उसकी कुदा ही चल रही है, जब वह सिवर लाइन ड़ जाएगी तो उसकी उपर्दसड़क बनेगी, तो बनना ही है, वह सब क्या कारण है? अमरत यूजडा में खरकुन शहरे में 200 करोड के काम चल रहा है, इसमें 100 करोड की जहला वर्दन यूजडा और 150 करोड की अमरत यूजडा, इसमें सीवर सिश्टम बन रहा है, उसके खरण शहर में कुदा ही हुई है, पड़ता सब क्या कारण है कि मंत्रियों को और विधायको विकास यात्रा के तुर्ण काफी उलोग का सामने करना है, अरे आप हमारी विडियो दिखाए अपको, ने ने, आप ही ने, उसका लाबत भी दूसरे लोगों भी हुए है, अर गाओं में बोड़ा लाते थे, बेंड़ बजा लाते थे, पूरे गाओं का भोज होता भाते ज और दो माँए रखे रखे लेकों, वहन सारे मिद्रेखें, यह 17 मिद्रेखें यह 5 दिन पर याप नहीं है, समय बढ़ाए जाए, उख्त ने काइए, उख्त ने काइए, आप हमारे संग्याश को रहे हैं, आप जाएकर, यहाँ तक अविश्वास के बार्त है, अविश्वा प्रदेश को लेके आए और जितना करजा इस प्रदेश के आम जंता पर इतना इस मुख्यमंत्री ने भष्टाचार किया वो विजली विवाग का किया व्यापव में किया एग्रिकल्चर के ही टेंडिंग में किया या अलग अलग प्रकार से और एविडेंस के साथ हम आविश्वास पेश करेंगे आपकी जवाब देई है प्रदेश की जंता के प्र किसी तरीके से अपने आपको छुपाना चाहता है मुख्यमंत्री में अगर इमानदारी है तो परिवार की बात में करते हैं वे जवाब देई की बात करें किसानों की हत्या हुई क्यो सजा ने मिली किसी को एक लाग पिचोतर हज़ार का करोण का करजा हो गया किसकी जवाब जवाद्देई हैं वाइट पेपर क्यों नहीं है प्रदेश के सामने आप नहीं टेंडिंग में अर्पो रुप्य का घोटाला किया उसके लिए जवाद्देई किसकी है एक्रीकल्चर विवाग संसदी कारी मंत्री खुद जिस विवाग को समालते हैं उसमें टेंडिंग में इस चोरों की मंदली का चहरा बेनकाब होने लगा है तो कभी परिवार की बात लाके कभी परिवार के किसी प्रकार का कवज बना के अपने आपको बचानी सकते हैं यहां बचाएंगे तो जनता से किसे बचेंगे, वो तो हटाने पे तुली है, यह सरकार चार महिने की बची वी सरकार है, यह मुक्य मंत्री तीन महिने के बचे हुए मुक्य मंत्री है, कितने भी बचि लें अन्ति निश्चित। संत भाईयों महराज का अस्तिकलश मंगलवार को शुजालपुर पहुचा जहां अस्तिकलश के सांथ शद्दांजली यात्रा निकाली गए और पैत्रक खेत पर स्मारक के रूप में छत्री निर्माट स्थल्प का भूमे पूजन हुआ पूजन सी पहले बेटी कुहु मा मादवी की समाधी पर पहुची और स्मारक से पढ़कर खूब रोई परिजन ने जब सांच्वना देना चाही तो बोली मैं नहीं हडूँगी वहां मेरी मम्मा का फोटो फार देगी मैं नहीं पारने दूँगी किसी को बाबा आईगा फोट को दूजन कि को फोटो फूजन में उर्डात में इस blurbiltu कि यह तكहली बार बेटी चाही महा MOD मनॐ फार छुटाये बाले दुमों और सूर्यदय परिवार सब्सक्रेदी की समाध्या सांथ कुड़ा परिवार शिजालबुर पहुंचा सीहार ने 16 साल की छात्रा के सांथ शोषड के मामली में कोट ने सुनवाई की कोट ने आरोपी को 7 साल की कार्यावास और 20,000 रुपए का आर्थ गंड दिया इसके सांथ ही बेटे की बदद करने वाले पिता को 5 साल की सजा और 15,000 रुपए अर्थ गंड की सजा चुनाई बताया चा रहा है कि 3 दिसंबर 2016 को छात्रा स्कूल जाने के लिए निकली थी उसी दौरान अमन नाम के यूख ने उसका अपरहरं कर दिया जिसके बाद चात्रा के परिजनों ने अपरहरं होने की शिकायत पुलिस में दज़ की पुलिस ने कारवाई करते हुए चात्रा को आरोपी अमन की घर से बरामत किया चात्रा ने बताया कि 18 दिन तक शाधी करने का दबाव दे कर उसका शोशन किया गया भुपाल के LN Medical College के MPBS चात्र यश्च पाठे खुदखुशी केस में एक वीडियो सामने आया है इस वीडियो में कुछ लोग उसे बैट से बुरी तरह पीट रहे हैं ये वीडियो 11 जून का भुपाल का है यश्च बैतूर का रहने वाला था इस मारपीट के बाद वो उसी राध भुपाल से बैटूर लोता था बैटूर में 13 जून की राध उसमें पांसी लगा कर आत्मत्या कर ली थी इस मामले में पुलिस ने उसकी दोस्ट चूती शर्मा और गौरफ दुबे सहित कुछ अन्य दोस्तों को आरूपी बनाया है चूती शर्मा पूरुविधान सबा सच्छी सत्यनारेंड शर्मा की पीटी है पूरा मामला ड्रक से जुड़ा बताया जा रहा है अब तक जो बात सामने आई है उससे पता चला कि सुसाइट से पहले यज का कुछ सांकियों से विवाद हुआ था और तब से वो तनाव में था भोपाल के एलेंग मैडिकल कॉलेज के साथ यज पाठे के सुसाइट केस में रोज नए फुला से हो रहे है अब एक वीडियो सामने आया है उसमें कुछ लोग यज को धंका रहे हैं और बेल्ट से पीट रहे हैं इसमें लड़की की आवाज भी सुनाई दे रही है वो भी धंकी के लहाजे में यज से बात कर रही है आप नीचे गर अभी सामने बोलेगा चल के म्हतं कर वाएगा अच्ट मेरल का मारे मर्जाओं यहीं मर्जा मद कर यह चल कि के सामने बोलेगा चल के Bo परहत नहीं आप नीक्या गर्ग विम्त वाइब जिला पार काउंसल के अभिभाशक एक दिवसी है हर काल पर रहे अभिभाशक संगर की सदस्यों ने ग्वालियर पार काउंसल के सदस्यों के साथ मार्पीट कर लूट की घटना का विरोध जताती हुए निन्दा प्रस्ता ओ पास किया इसके साथ एड्वोकेट प्रोजेक्ट एक्ट लागू करने की मांग को लेकर अभिभाशकों ने नियालाय कारियों से बिरत रहकर घटना की सीदिय जांच के साथ सांथ बदमाशों की ग्रफतारी की मांग दियुए आपको बता दें सागर जिली के मार्फान थाना शेत्र में अग्यात लुटेयों ने स्टेट पार काउंसिल जबलपूर की मिटिंग से लॉट रहे ग्वालियर हाई कोर्ट बार असोशीएशन के अध्यक्ष अनल मिश्रा उपादिक्ष राजीर शर्मा सहीथ चारवकीर और पानी पहुत गया वहीं जावर में 6 घंटे से लगाता धोरे मी बारिश से नेवज नदी में भी उफान पर आ गई है जिसके बाद पुल पर किसी को जाने से रोक दिया गया है और पुलिस कर्मी को तैनात कर दिया गया है वहीं बारिश के चलते जिला मुख्याले सहे चिले भर में बारिश होने से किसानों के चेहरे खिल गए है पानी के कारण फज़ गई कोलार के बाद 83 में आने वाले ओमनगर के रहवासियों का गुस्ता चड़क पर नाली नहीं बनने से पूट पड़ा है रहवासियों ने एक जुट हो कर जूते चपलों की माला बना कर चड़कती उपर टांग दी है 37 साफ शब्दों में कहा है कि पारशत विधायक पर सांसत का जूते चपलों की माला से स्वागत करेंगे 38 रहवादयों ने विकास कारे नहीं होने पर महापोर और को भी घेरा रहवादयों का कहना है कि स्कोलार में तेज बारश होने पर हर साल सड़कों होगरों में बारश के पानी भर जाता है लोग बेघर हो जाते हैं बार पर शिकायक करने के बाद भी नपार्शत मन्पूल मीरा सुन रही है और नहीं शित्रियों विधायक रामिश्वर्ट शर्मा महापार आलोग शर्मा और आलोग संजर तो बोला छांकने तक नहीं आते आखिरकार सड़कवन नाली निर्मान की गुहार लगाने किसके पास जाएं इससे एक ही तरीका सुझा जूते चपल की माला बनाकर ओम नगर के स्वागत दोहर पर टामवा दी जाएं मत्रदेश में चाउदा ने लेट आया प्रीमांसू ने धमाकेदा दस्तकी पहली बारिश में कई जिले जल्मग्न हो गए इन दौर में जहां मंगलवार को चार घंटे तेजबारिश से सड़की नाले में पदलके ही वही तीवास में कई नदियां उफान पर आ गए जिससे करी गाओं का संपर्थ तूट गया सिर्णी में तेज बारिश के बाद बिजली किरने से खेट में काम कर रहे पांच लोगों की मौत हो गई जबके तीन गुरी तरह से जुलस गए वहीं महेश्वर में महेश्वरी नदी की उपान पर आने से एक फैस पानी में बैए गई ग करी हो गया है कुछ घंटों में कई चिलों में चोड़दार बारिश हो सकती है सिपने चिले के बोन गाओं में मंगलवार को कुछ मजदूर मक्य की बुवाई कर रहे थे साहताय बच्चे खेट के पास ही खेल रहे थे बारिश शिरू होने से सबहें लोग आम के पेड़ के नीचे खड़े हो गए इसी तोरह अना आकश्य बिजली गिरने से पांच लोग की मौत हो गए जब की तीन लोग छुलस गए कि पत्रिका मदरदेश के फोपाल बुलिटिन में आज इतना ही पलपल की अपडेट्स के लिए बने लिए हमारे साह नमस्कार